Welcome to my YouTube channel easy lifestyle with Nida. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को दबा दें ताकि मेरी हर नए आने वाली वीडियो आपको टाइमली मिल सके। तो व्यूअर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं shwarma sauce, shawarma white sauce बनाने जा रहे हैं जो कि बहुत ही क्रीमी और बहुत ही डिलीशियस ही हम तैयार करेंगे। तो आइए देखते हैं कि ये किन किन चीज़ों से बनाई जाती है और ये कैसे बनती है। शवारमा सॉस बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक छोटा ब्लेंडर ले लिया है, उसमें एक कप मायोनीज़ शामिल कर ली है। मायोनीज़ आप किसी भी ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें लहसुन कटा हुआ डाल देंगे, तीन से चार जवे डालेंगे आप। अगर आपके पास लहसुन बड़े साइज़ का है तो सिर्फ दो जवे जाएंगे इसमें। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच इसमें सफ़ेद तिल शामिल किए हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं इस सॉस को बनाने के लिए। दही शामिल कर देंगे हाफ़ कप, तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून। नमक शामिल करेंगे half teaspoon, black pepper half teaspoon, oregano powder एक चुटकी, अगर आपके पास इसके लीव्स हैं तो आप वो यूज़ कर लें और ये ऑप्शनल है। इसके बाद मैंने इसमें एक बड़े साइज़ का नींबू का रस डाला था। हाफ़ टी स्पून इसमें चिली फ्लेक्स जाएंगी, इससे इसकी शेप बहुत अच्छी आती है और ये अच्छा टेस्ट देती हैं। और यहाँ पे मैंने टू टेबल स्पून इसमें सिरका शामिल कर दिया था, विनेगर शामिल कर दिया था। और लास्ट पे हम इसमें कुकिंग ऑयल शामिल करेंगे टू टेबल स्पून। इसके बाद हम इसको ब्लेंड कर लेंगे, जस्ट एक मिनट लगेगा और ये सब चीज़ें जो हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगी। अब हम सॉस को निकाल लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक क्रीमी और अच्छे टेक्सचर वाली हमारी शवारमा वाइट सॉस तैयार हो चुकी है। इसको बनाना बहुत ही आसान है, आप इसको ज़रूर घर में बनाएं और ये बाज़ार वाले शवारमा सॉस से बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और आप इसको बना के फ्रीज़ भी कर सकते हैं। सॉस हमने बनाई है, आप इसकी कंसिस्टेंसी चेक कर सकते हैं कि ये ना ज़्यादा गाढ़ी है और ना ही ज़्यादा पतली है। आप इस सॉस को बहुत सारी और चीज़ों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे सैंडविच वगैरह बनाने के लिए, बर्गर वगैरह बनाने के लिए। तो अब ये आपको बनाना मैंने सिखा दी है और आपने इसको ज़रूर ट्राई करना है और कोशिश किया करें कि ज़्यादा चीज़ें घर पे ही बनाया।